शाहरूख खान की अगली फिल्म दकिंग को लेकर बोमान इरानी का शांदार रेक्षन सामने आया है। शाहरूख खान की आने वाली फिल्मों की चर्चा पूरे बॉलिवुड में चल रही हैं। वही बोमान इरानी इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहते हैं कि शाहरूख भी किंग फिल्म को हॉलिवुड पर लेकर जाने को तयार है लेकिन इससे पहले शाहरूख खान अपनी फिल्म दकिंग की सारी तयारी कर रही हैं। अगले साल आपको दो बड़ी फिल्में शाहरूख की देखने को मिलेगी। दोस्तों अगर आप शाहरूख खान कि शाहरूख दकेंग को पहले रिलीज करेंगे वही दोस्तों फिलहाल की खबरों की माने तो शाहरूख खान अपनी अगली फिल्मों के लिए शूटिंग कर रही हैं जो हमें अगले साल देखने को मिलेगी एक इंटर्व्यू में शाहरूख खान कहते हैं कि वो इस बार बहुत बड़ी फिल्म लेकर आ रही हैं जो सब के होश उड़ा देगी और अब इसके बाद वह अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट में लग गए हैं फिलहाल की अपडेट के मुताबिक कि इंग खान इस बात से बेहत खुश है कि उनका साल कैसा गुजरा क्योंकि उनकी मेहंत अच्छी रही और फिल्मे बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा रही हैं खबरों की माने तो शाहरूख खान साल 2024 के अगले महीने में तीन फिल्मों की अनाउस्मेट कर सकते हैं उन्होंने कहा इंडस्ट्री में हर कोई उनके अगले प्रोजेक्ट के बारे में जानने के लिए एकसाइटेड है लेकिन SR के किसी भी फिल्म को चुनने में कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे पहले स्क्रिप्ट पढ़ेंगे फिर चीजें आगे बढ़ेंगी वही आपकी जानकरी के लिए बता दे कि शाहरूख किसी बड़े डायरेक्टर के साथ काम करने वाले हैं और उनकी आने वाले समय में काफी एक्शन फिल्में देखने को मिलेगी शाहरूख हमेशा अपनी ओडियन्स के लिए कुछ नया लेकर आते हैं और इस बार भी वो बड़ा प्रोजेक्ट लेकर आ रही हैं अगर वायारेफ अपनी धूम फिल्म को बताएंगे तो उसके अंदर शाहरूख को लेंगे और वही साउथ के कुछ बड़े डायरेक्टर भी शाहरूख हम के साथ काम करने वाले हैं